नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke। घर में छछूंदर का आना शुभ या अशुभ शकुन है, आइए जानते हैं विस्तार से। देखिए, घर में वैसे तो जो छछूंदर है उसका सीधा संबंध माँ लक्ष्मी से है, इसीलिए तो कहा जाता है कि दीपावली के दिन अगर छछूंदर घर आ जाए तो मतलब लक्ष्मी पूरे साल आपके घर रहेगी। तो उसी तरह छछूंदर का घर में आना अच्छा होता है। लेकिन वास्तु और ज्योतिष की बात करें तो जिस घर में छछूंदर रहता है वहाँ लक्ष्मी का वास होता है, जिस जमीन पर छछूंदर होता है वहाँ गड़ा धन होता है। अब छछूंदर जहाँ होता है चूहे, सांप, कीड़े मकोड़े, जीव जंतु नहीं होते, इसीलिए क्योंकि छछूंदर घर के सारे बैक्टीरिया को खा जाता है, सफाई करता है, और जहाँ सफाई होता है वहीं पर लक्ष्मी होती है। लेकिन छछूंदर का थूक जहरीला होता है, इसलिए इसका काटना बहुत नुकसानदेह होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर छछूंदर आपके चारों ओर घूम जाए तो आपको निकट भविष्य में बड़ा लाभ होगा। अगर छछूंदर आपके घर के चारों ओर घूम जाए तो घर की विपत्ति टलती है। अब छछूंदर का सीधा संबंध धन से है, तो जिस घर में छछूंदर रहता है, घूमता है, आता जाता है, वहाँ लक्ष्मी आती जाती है। लेकिन साफ सफाई के मामलों में छछूंदर तो नहीं ही आएगा, क्योंकि अब तो लोग महानगरों में रहते हैं। पर एक बात तो तय है कि छछूंदर के थूक में बहुत सारे विष पाए जाते हैं, इसीलिए कोशिश करें कि आपके घर में छछूंदर आए तो सफाई का ज़रूर ध्यान रखें। कहा जाता है इतना ज़्यादा थूक जहरीला होता है, अगर सिर के बालों पर थूक दे तो खोपड़ी के उस बाल के हिस्से हमेशा के लिए झड़ जाते हैं। अब आप समझ सकते हैं कितना जहरीला है। तो घर के भोजन को संक्रमित होने से छछूंदर से बचाइए, क्योंकि इसके थूक में जहर है और सेहत को भी नुकसान करता है। अगर बच्चों को काट ले तो भी नुकसान करेगा, धुंध सा छा जाता है, सांस लेने में तकलीफ होती है। तो ऐसे में आप कोशिश करें कि वो घर ना ही आए। हालांकि छछूंदर के घर में आने से बढ़िया है, लेकिन घर के हर कोने में रुई में पिपरमेंट लगा कर रख दे तो छछूंदर भाग जाएगा, आपके घर में नहीं आएगा। लेकिन हमने सिर्फ आपको जानकारी दी कि कभी भूले बिसरे आ जाए तो बढ़िया है, पर हमेशा आना सही नहीं है, क्योंकि स्वास्थ्य में परेशानी करेगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।